उमेश पाल हत्या कान के बाद से फरार माफिया अतीक एहमत की बेगम और 50,000 रुपे की इनामी शाइस्ता परवी और 5,000 रुपे का इनामी गुड़ो मुस्लिम स्टीएफ के लिए नासूर बनते जा रहे हैं स्टीएफ की तमाम खोजी कोशिशों के बाद भी स्टीएफ टीम इन दोनों को पकरने में अभी तक काम्याब नहीं हो पाई है शाइस्ता के सरेंडर की आशंकाओं के बीच ये भी चर्चा हो रही है कि अतीक की बीवी शाइस्ता उसकी बहन आईशा नूरी और गुड़ो बंबाज साथ साथ है हालाकि धीमी धीमी सुलक रही इस आशंका पर बहुत से लोगों का कहना है कि ऐसा नहीं हो सकता है वहीं पुलिस अधिकारी भी इस पर खुल कर नहीं बोड़ रहे हैं स्टीएफ की टी में दोनों फरार आरोपियों को पकड़ने के लिए दोनों की लोकेशन पता करने में जुटी हुई है पुलिस विभाग का खुफिया तंत्र भी इसकाम में लगा हुआ है लेकिन बावजूर इसके ये दोनों पुलिस के हथी अभी तक नहीं चड़े हैं असद एनकाउंचर और अतिक हत्याकान के बाद पुलिस को शाइस्ता के सामने आने की उम्मीद थी लेकिन शाइस्ता ना असद के जनाजे में दिखी ना ही अपने शोहर और देवर अश्रफ के जनाजे में शाइस्ता और गुड़ो मुसलिम योपी स्टेफ के लिए मोस्ट वॉन्टेड है बजाइए कि शाइस्ता माफिया अतिक के पत्नी होने की वज़ा से उसके तमाम राज जानती है तो वही गुड़ो मुसलिम भी अतिक गिरों का सबसे पुराना आदमी है जहां शाइस्ता अतिक से मिलने सावर मती जेल जाती रही है और अतिक की देश भर में फैली बेनामी संपत्यों के बारे में उसे पता है तो वही गुड़ो राजू पाल हतियाकान से लेकर उमेश पाल हतियाकान तक अतिक के तमाम काले कारिनामों का राज़दार है शाहिस्ता जहां उमेशपाल हतियाकान की साज़िश की बैचकों में शुरू से शामिल रही है और हतियाकान के तमाम पहलों से रूबरू है तो वही उमेशपाल की हतिया में गुड़ू का हुनर CCTV रिकॉर्डिक में पूरे देश ने देखा इन दोनों के ही पकड़े जाने से अतीक के कई काले राजों पर से परदा उठ सकता है फिलाल फ़रार शाहिस्ता की गिरफ्तारी पर इनाम बढ़ाने की तैयारी है शाहिस्ता पर 50,000 रुपे का इनाम है जोसे बढ़ाकर एक लाख रुपे किया जा सकता है तो वही फरार तीनों शूटर, गुड़ो, मुसलिम, अर्मान और साबिर पर 5-5 लाख रुपे का इनाम रखा गया है अब देखना आई होगा कि क्या पुलिस शाइस्ता को पकरने में कामियाब होती है जैस्ता खुद पुलिस के सामने आकर खुद को सरेंडर करती है फिलाल इस खबर में अभी के लिए बस अतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्स्क्राइब करें इंडिया पबलिक खबर की यूट्यूब चैनल को और बेल आईकन दबाना बिल्कुल ना भूलें